नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Yah Kaise चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप लोग अपने instagram अकाउंट को वेरीफाई करना चाहते हैं? जैसे काफ़ी सारे सेलिब्रिटी में आप देखे होंगे वेरिफिकेशन बैच रहता है, ब्लू टिक रहता है। दोस्तों आप लोग भी अपने instagram अकाउंट को वेरीफाई करना चाहते हैं, वेरिफिकेशन बैच को लेना चाहते हैं, ब्लू टिक को इनेबल करना चाहते हैं, दोस्तों आपको अपने instagram अकाउंट में वहाँ पे देखिए कुछ सेटिंग करना होगा। क्या सेटिंग करना है, आप लोग वेरिफिकेशन बैच को कैसे ले सकते हैं, चलिए बता देता हूँ। दोस्तों मैं instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हूँ, आपको इसी तरह एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। दोस्तों फिर आपको यहाँ देखिए नीचे ऑप्शन शो करेगा प्रोफाइल का, आपको यहाँ प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना होगा और यहाँ ऊपर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन शो करें, आपको देखिए जूम करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए यूजर नेम शो करा, पोस्ट, फॉलोअर, फॉलोइंग ये ऑप्शन शो करा। दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ ऊपर देखिए थ्री लाइन यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो फिर ऐसा पेज ओपन हुआ। दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ सेटिंग्स वाले पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ सेटिंग्स पे क्लिक किया हूँ तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारी सेटिंग्स शो करी हैं, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों हमें यहाँ अकाउंट वाले पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी सेटिंग्स शो करी हैं, आपको जूम करके दिखा देता हूँ। दोस्तों हमें यहाँ पे देखिए यहाँ पे आना होगा और नीचे आना है और यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन। दोस्तों हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस चल रहा और यहाँ पे आप लोग देखते हैं ऑप्शन शो करा अप्लाई फॉर instagram वेरिफिकेशन और यहाँ पे देखिए स्टेप वन, स्टेप वन में क्या आप लोग देख सकते हैं और फिर यहाँ स्टेप टू ऑप्शन शो कर रहा है और फिर नीचे आना है और यहाँ पे देखिए लिंक का ऑप्शन आ रहा है। दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए ये ब्लू बैच को लेने के लिए आपको क्या क्या करना होगा, चलिए बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ देखिए स्टेप वन में आपको यहाँ पे देखिए यूजर नेम लिखना होगा। यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक लिख के आ रहा है और यहाँ पे फुल नेम, दोस्तों जो भी आपका नाम है वो नाम आपको यहाँ पे देखिए फुल नेम आपको यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद नीचे आना है और यहाँ डॉक्यूमेंट टाइप आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। दोस्तों जो आपके पास डॉक्यूमेंट है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए जो लिस्ट शो कर रही है आपके पास देखिए वो आईडी नहीं है तो यहाँ नेशनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए चूज फाइल आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया है upload photo, take a photo, जैसे आप तुरंत फ़ोटो खींचना चाहते हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड जो है उसका फ़ोटो खींच सकते हैं। जैसे आपके मोबाइल के गैलरी में पहले से है तो आपके यहाँ ओपन ए फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करना होगा, फ़ोटो को अपलोड कर देना है, फिर यहाँ से बैक आ जाना है। दोस्तों आपको इतना कर देना है, फिर और नीचे आना है और यहाँ पे देखिए स्टेप टू में हमें यहाँ सबसे पहले कैटेगरी वाले पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी कैटेगरी शो कर रही है। दोस्तों जो आपकी कैटेगरी हो उसको आपको यहाँ पे देखिए सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आप अदर करना चाहें अदर कर सकते हैं, जो आपकी कैटेगरी है वहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए आपको कंट्री वाले पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको देखिए अपनी कंट्री को देखिए सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। दोस्तों से मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पे देखिए इंडिया को सिलेक्ट कर देता हूँ और नीचे आ जाता हूँ, देख लेता हूँ इंडिया कहाँ पे है।
यहाँ पे देखिए इंडिया, हमें यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑडियंस, आपकी ऑडियंस आपको क्यों फॉलो कर रही है, आप कौन से कैटेगरी से हैं, तो यहाँ पे आप कैटेगरी लिख सकते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, आप जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, आप न लिखना चाहें तो ये ज़रूरी भी नहीं है। और यहाँ पे देखिए ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं, आप फिल करना चाहें तो यहाँ पे फिल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए नाम लिख देना है, जो जो देखिए आपके यहाँ नाम से आपको जाना जाता है instagram पे, वो नाम आपको यहाँ पे देखिए सभी नाम लिख देना है। और फिर यहाँ देखिए लिंक, दोस्तों ये भी देखिए ऑप्शनल है, आपके पास जैसे लिंक है तो आप यहाँ पे देखिए सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए शो कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ और जैसे यहाँ पे प्रमोशनल और पैड आप लिंक यहाँ पे ऐड नहीं कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग जैसे आपकी वेबसाइट है तो यहाँ वेबसाइट का लिंक ऐड कर सकते हैं, और जैसे आपका यूट्यूब चैनल है तो उसका लिंक आपके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और देखिए कहीं भी आपका देखिए कोई देखिए साइट वगैरह है, कहीं से आप लिंक कॉपी करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। जैसे आप और ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ ऐड लिंक यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए और ऑप्शन आ जाएंगे, इस तरह आपको ऐड कर देना है। फिर आपको यहाँ सबमिट वाले पे क्लिक करना होगा। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि जैसे मैं बता रहा हूँ कि instagram में आप लोग वेरिफिकेशन बैच को कैसे ले सकते हैं, लेकिन अभी तक मुझे वेरिफिकेशन बैच नहीं मिला हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ-साफ लिखा हुआ आप लोग देख सकते हैं ये किनको किनको देखिए वेरिफिकेशन बैच मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए आप सोच रहा public figure, celebrity and brand. दोस्तों से आप लोग सेलिब्रिटी हैं या कोई ब्रांड है आपका, दोस्तों से आप काफ़ी पॉपुलर हैं तो आपको देखिए वेरिफिकेशन बैच मिल जाएगा। दोस्तों आपको जैसे यहाँ पे सभी डिटेल सबमिट कर देना है, फिर आपको यहाँ सबमिट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ देखिए रिक्वेस्ट सबमिट हो गया है। दोस्तों जैसे ये देखिए आप रिक्वेस्ट सबमिट कर देते हैं तो 30 दिन के अंदर देखिए आपको वेरिफिकेशन बैच मिल जाता है। जैसे देखिए instagram आपके देखिए प्रोफाइल को सभी चेक करेगा, जैसे उनको लगेगा कि आप सेलिब्रिटी हैं या पॉपुलर हैं, आपको वेरिफिकेशन बैच देना चाहिए, तो दोस्तों आपको 30 दिन के अंदर वेरिफिकेशन बैच मिल जाएगा। और हो सकता है रिजेक्ट भी हो सकता है, आपको मिल भी सकता है। दोस्तों इसी तरह आप लोग instagram पे वेरिफिकेशन बैच के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यह मेरी जानकारी आपको कैसी लगी, लाइक और कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।